हेलो गाईज दिस इस रेत्तो और वेलकम बैक टू माई चैनल तो गाईज आज की इस वीडियो में हम सीचेस इन्युवासिटी की लेटेस अब्रेट के साथ आप लोगों के एक वेशन के आंसर देखेंगे तो आज की वीडियो आप सब के लिए बहुत जादा आपको टाइम से मिलता रहे तो चलिए गाईज फिर आज की वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं पहली अपडेट हमारी सीचेस उन्युवासिटी की डेटशीट से रिलेटिड है उन्युवासिटी के द्वारा आप लोगों के दोनों ही तरीके के ओर सेमेस्टर की डेटशीट जारी कर दी गई है यानि कि आप लोगों के traditional और professional दोनों ही तरीके के courses के और semester की date sheet जारी हो चुकी है traditional courses के जो exam है वो एक फरवरी से है और professional courses के exam आप लोगों के 17 फरवरी से है guys दोनों ही courses के लिए जो date sheet जारी होई है वो main, x, back, sub के लिए है और आप लोगों के exam का जो time duration है वो डेड़ गंटे का है और आप लोगों के जो exam है वो दो shift में कराये जाएंगे पहली shift आपकी 10 से साड़े 11 की है और दूसरी shift आप लोगों की एक से लेकर धाई बजे तक की है और guys साज से लेकर 16 तारिक तक आपको लोगों के किसी के भी exam नहीं है साज से 16 तक का जो time है वो election का time है traditional courses के exam 7 तारिक से पहले है और 16 तारिक के बाद है और अगर professional courses की बात कर ले तो professional courses के तो exam ही 17 तारिक के बाद आपके शुरू हो रहे है और guys यहाँ पर एक चीज़ important और यह भी है कि यहाँ पर जो date sheet जारी हुई है वो first semester के first semester को छोड़कर बाकी सारे semester की date sheet जारी की गई है first semester की हाँ पर आपको date sheet देखने के लिए नहीं मिलेगी क्योंकि first semester के लिए अभी तक आप लोगों के examination form फिल नहीं हुए है first semester की आपकी date sheet बाद में अलग से जारी की जाएगी तो आप लोगों को first semester को छोड़कर बाकी सारे semester की हाँ पर date sheet मिल जाएगी traditional में भी और professional में भी अब बात कर लिए guys first semester के student के exam को लेकर क्योंकि वो लोग अपने exam को लेकर बहुत जादा परेशान है क्योंकि exam form कब आएंगे exam कब कराये जाएंगे तो देखें आप लोगों के जो exam form है वो फरवरी के first week में फिल करा लिए जाएंगे और फिर आप लोगों के exam फरवरी के last में या फिर March के starting में कराये जा सकते हैं तो आप लोग भी अपनी तयारी exam की करते रहिए अब जल्दी ही आप लोगों के exam हो सकते हैं आप लोगों के exam होने में अब जादा time नहीं है और guys यहाँ पर मैंने जो भी information आपको semester 1 से related बताई है वो सारे courses के student के लिए है वो किसी एक particular course के बारे में मैंने नहीं बताया है इसके अलावा बात कर ले private के courses के बारे में तो देखे private के लिए जो form है वो फरवरी में आप लोगों के fill कराये जाएंगे आप लोग अलग अलग courses का नाम लेकर मेरे से पूछते हैं तो मैं आप लोगों को inform कर दूँ कि फरवरी में आप लोगों के सारे courses के सारे ही एर के form fill कराये जाएंगे किसी एक particular course के यहाँ पर मैं बात नहीं कर रही हूँ इसके अलावा बात कर ले yearly mode के second और third year के exam कब कराये जाएंगे तो देखे yearly mode के regular way में जो courses चल रहे हैं उनके second year और third year के आप लोगों के exam form फरवरी के starting में fill करा लिये जाएंगे और फरवरी के last में या फिर March के starting में आप लोगों के exam हो सकते हैं और फिर मई में आप लोगों का result declare कर दिया जाएगा यह सब कुछ गाइस CCS University ने जो अपना section calendar जारी किया है उसमें सब कुछ mention है तो आप लोग उस calendar को देख सकते हैं अच्छे से पढ़ सकते हैं वो calendar आप लोगों को teaching और learning के इंस्टा और facebook के पेज़ पर मिल जाएगा दोनों का link मैंने description box में दिया हुआ है सुवए CCS University की तरफ से जो भी update थी वो मैंने हाँ पर आप लोगों के साथ share कर दी है अब आज की इस पीडियो को यहीं पर end करते हैं मिलते हैं next time bye take care